हेलो फ्रेंट्स विल्कम टु माइश्टडी फिक्स चैनल दोस्तों उसकाड़ों की यह जैसे मैंने बहुत दिन वीडियो नहीं बना पा रही थी दोस्तों आज का टॉपिक है प्रचीपर यानि प्रजेक्टाइल देखे दोस्तों प्रजेक्टाइल के अंतरगत यहां अधिय किस आर्पूट हो गया जैविलीन डिसकर्ज इन सब को किस कोड़ पर फेका जाए कि वह अधित्तम दूरी तय करें तेखें इसी का ग्यान प्रजेक्टाइल यानि प्रचीपर क्यांतरगत किया जाता है यानि क्या समझें कि वस्तों को किस एंगल पर यानि किस कोड़ पर फ जैसे किसी वस्तों को यदि 45 अंस के कोड़ पर फेका जाता है तो वह अधित्तम दूरी तय करता है और उसी को जब 90 अंस के कोड़ पर फेका जाता है तो कोई भी दूरी तय नहीं होती है अर्थात प्रच्छे पर जो होता है वो सुन होता है तो कुस्टन इस प्रकार का बन सकता है कि किसी वस्तु को 45 अंस के कोड पर फेका जाए तो वस्तु कि इस्थिति क्या होगी क्या होगी वस्तु कि इस्थिति वस्तु अधितन दूरी तया करेगी वही यह पुछा जाएगा कि वस्तु किसी वस्तु को नभी अंस के कोड पर फेका जाए तो वस्तु कि इस्थि कशिआ कैसे क्स ची यहीं होगी कि बारे अगे तो शीति कहते हैं जैसे कि हम कोई वस्तु ठेक्ते हैं तो वहां ठेकने की सुरुआँ से लेकर वहां गिरने तक यानि लेंडिंग तक होने की यानि कि प्रच्षेपर में प्रारामभीग दूरी तथा अंतिम दूरी के बीच के दूरी को क्या कहते हैं रेंज कहते हैं इसको रेंज कहते हैं प्रच्षेपर जब हम प्रच्षेपर कहते हैं कोई वस्तू ठेकते हैं थ्रू करते हैं तो उसके प्रारमभीग दूरी और अंतिन दूरी कि बीच का जो समय होता है बीच की जो दूरी होती है उसी को रेंज कहते हैं ठीक है निफ्ट है एपेक्स यानि चोटी यानि कि जब फेकी गई वस्त अपने उच्चितम बिंदू अठाथ सरवाधिक उच्च पर होता है तो उसके एक और है भी इंप्स के समय में जिसे कि फेकी गई वस्तू अपने उच्चेतम बिंद आणि सरवाधिक उच्चाई पर होती है तो उसके एपेक्स कहते हैं और इसको परास भी बोला जाता है क्या बोला जाता है तो तो उसे परास के नाम से भी जाना जाता है इस दोरान लगे शमय को असेंटाइंग कहते हैं जब वही वस्तु नीचे की वर आती है तो उस लगने वाले समय को डिसेंटाइम कहते हैं जैसे लांग जब हाई जम ट्रिपल जम पोल वाल इसमें असेंटाइम डिसेंटाइम होता है ठीक है फेकी गई वस्तु जो हम वस्तु फेकते हैं तो मेरे पास से वहां लेंडिंग एरिया तक जानेंग कुछ समय लगता है पत होता है किसी पत से होकर हिने वस्तु जाता है तो फेकी गई वस्तु के उडियन पत को क्या कहते हैं टेजेक्ट्री कहते हैं ठीक है तो यह कुछ समबल सकता है कि टेजेक्ट्री किसे कहते हैं तो किसी फेकी गई वस्तु के उडियन पत को टेजेक्ट्री कहते हैं जिस प पत से होती वे ओ जा करके अंती बिंदपर गिरेगी तो उसी पत को क्या कहते हैं तेले कहते हैं इस प्रकार और साहेतिक भासा में बौल सकते हैं आप कि किसी फेकी गए वस्तों के उडियन पत को पेजेक्टरी कहा चाहता है टेजेक्टरी तीर प्रकार के होती है उर्धवाधर यानि वर्टिकल टेजेक्टरी परवलयाकार यानि अबलीक्यू टेजेक्टरी छेती यानि होरिजेंटल टेजेक्टरी तो पहले उर्धवाधर यानि वर्टिकल टेजेक्टरी पढ़ेंगे तो उर्धवाधर ने वर्टि अंस के कोड पर फेकी गई हो इसमें वस्तु सीधे ऊपर जाती है ठीक है इसमें वस्तु सीधे ऊपर या सीधे नीचे फेकी जाती है उर्धवादर या वर्टिकल ते जेक्टिवी का होता है वस्तु और नब्य अंस पर फेकी गई हो ठीक नहीं और फेकी के वस्तु एकदम उ तो क्या समझें वर्टिकल में जो होता है कोई वस्तु सीध्य उपर या सीध्य नीचे जाती है इसको ध्यान में रखतीएगा जैसे कि हम लोग इतने ही डिसकर्स थ्रो गुला फेक जो होता है है मैं फेकते हैं परवलियाकार में फेकते हैं जैसे कि यही प्रच्छेपर का प्रच्छेपर कोड़ होता है वस्तुन होता है तो दोस्तों यह था चोटा सा वीडियो प्रजेक्ट आयल के बारे में जैसा कि वेरी इंपॉर्टेंट टापिक है छोटा है परन्तु बेर इंपॉर्टेंट है इससे पुछ लिए जाता है अक्सर लोग ने समाज़ पाती है तो प्रजेक्टाइल क्या है तो यह कुछ भेर इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके इक्जाप पॉइंट के लिए बेरी इंपॉर्टेंट था उसको मैंने इसमें बताया है और किसी भी अनावसे चीज़ को इसमें एड नहीं किया है जितने भी में तापिक बताएं मुझे कमेंट में जरूर्ज बताएं फिजी के रिजिक्रेशन के इसे ही टाफिक में लाती रहोंगी जो आपके एक्जाम के लिए बेहरी मॉड़िन होगा तो दोस्तों यह आप पहले बार चैनल पर विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और ऐसे वीडि में तक्रिये जाहिए